पहरा question है RAM का पूर्ण रूप क्या है देखिए इसमें जो question है easy to moderate level के हैं और सारे जो question है वो previous year question paper से लिए गए हैं तो इसका answer हो जाएगा RAM का पूर्ण रेंडम access memory आया RAM की बारे में जान देते हैं RAM जो होता है random access memory होती है और इसमें जो होता है जो data होता है information को read and write दोनों किया जासकता है यह जो volatile memory है देखिए volatile से मतलब है जब हम computer जब बंद हो जाता है कभी light सी ले जाती है तो इसमें जो data होता है वो सब delete हो जाता है या हिससे हम कहते हैं यह परिवरतन सील memory होती है कभी-कभी एक्जाम में पूछ लिया जाता है कि volatile memory कौन सी है इनमें से तो आपको याद रखता है next है RAM डू टाइप होता है एक होता DRAM दूसर होता SRAM DRAM से मतलब है dynamic RAM SRAM से मतलब है static RAM next question है ROM का पूर्ण रूप क्या है तो ROM का पूर्ण रूप आपको बताना है इनमें से ROM का पूर्ण होता है read-only memory छी जाना देते है रोम के बारे में तो रोम तीन टाइक होता है एक होता है proam दूसर होता है eproam तीसर होता है eeproam ठीक है अपको ध्यान से रूम टीन टाइप पर होता है जी होता है नाम से पता चलिए यह लिए नहीं नाम से पता चला एक इसमें डेटा को पूल आपको अचानक से बंद हो जाए तो डेटा उसमें इस्टोर जेता है डिलेट नहीं होता है question no.3 है DTP का पूरा रूप क्या है DTP की full form पूछी आपको तो DTP की full form होती है desktop publishing desktop publishing DTP का पूर्ण रूप है next question है HTTP का पूर्ण रूप क्या है HTTP का पूर्ण रूप आपसे पूछा है option आपके सामने है तो उसका right answer हो जाएगा hypertext transfer protocol आई जान देते हैं अधनी protocol के बारे में तो IP का phone room होता है internet protocol TCP की full form होती है transmission control protocol URL uniform resource locator USB universal serial buzz www world wild bag आपको यह सब भी याद रखने है next question है SMPS का पूरा नाम क्या है तो option आपके सामने है तो इसका answer हो जाएगा SMPS का पूरा नाम है switch mode power supplier option नमर भी आपका right हो जाएगा next है DOS का पूर्ण रूप क्या है option आपके सामने है DOS का पूर्ण रूप जो हो जाएगा disk operating system disk operating system जो है DOS का पूर्ण रूप है देखिए DOS जो होता है पहले use किया जाता है अब तो window आ गए है तो लेकिन आपको full form याद आखनी है next है computer data की सबसे च्छोटी क्या है तो आपको बताना है computer की सबसे च्छोटी क्या होती है तो answer है इसका bit बिट जो है computer की सबसे च्छोटी क्या है तो बिट को हम कहते है बाइनरी डिजिट जिसे हम जीरो या वन से रिप्रेजेंट करते हैं आए जान लेते हैं अन्य काई के बारे में तो बिट जो होती है सबसे च्छोटी होती है उसके बाद आती है बाइट और उसके बाद के भी फिर एम भी देंजी भी फिर टी भी ऐसे आगी को बढ़ते रहता है आपको याद कर लेना है नेक्स है कौन सा पार्ट कंप्यूटर का ब्रेन है तो क्वेस्टिन इजी क्वेस्टिन है इसका राटन से जगाए CPU जो है कंप्यूटर का ब्रेन कहलाता है जी आप देख सकते हैं जो CPU होता है यही कंप्यूटर का दिमाग होता है क्योंकि सारा कंड्रोल इसी से होता है CPU की फुर्फा होती है Central Processing Unit अगला कुश्यन है निम निम से कौन सी एक इन्पुट डिवाइस है उप्सन आपके सामने है आपको उताने इन्मे से कौन सी एक इन्पुट डिवाइस है तो इसका राट अंसर हो जाएगा आउट डिवाइस है पीप्रिंटर से हम डेटा प्रवैड नहीं करते हैं प्रिंटर से हमने डेटा प्रापिए ह्क हाड कोपी में तो न मुखेम डिवाइस होती है देखे विख्यों डिवाइस देखे लिजिए अन् Championship प्रिंटर लॉôm है अल्पुट डिवाइस है नेक्स्ट है Windows 10 में Ctrl plus A किस काम आता है तो इसका अंसर हो जाए Ctrl plus A काम आता है All Select देखिए Windows 10 हो या 7 हो या 8 हो कोई भी हो सभी में Ctrl plus A All Select के काम आता है देखिए बाकी windows की जो sort की है वो आप मैं आपको बता देता हूँ control plus a all select, control plus x cut करने का मता है, control plus shift plus delete cut करने का है selected item को, control plus c copy के लिए, control plus insert के लिए control plus v paste के लिए, control plus z under के लिए और window plus f2 rename के लिए यह आपके examen push लिजाती है sort की, तो आपको यहीं याद कर लिए screen sort लिजिए और बागी आप और भी याद कर लिजिएगा, next question है अगला है, MS Word में एक step fund को बढ़ाने के लिए sort cut किये है देखिए हम जो word लिखते हैं, उसका size अगर हमां बढ़ाना है या घटाना है तो उसके लिए हम sort cut की भी मालू होने चीए, जिससे हमारा काम easy हो सके तो एक step fund को बढ़ाने के लिए, जो sort cut की है, तो इसका right answer हो जाएगा option number 1, control plus right bracket, control plus right bracket अगर हम sort की दबाएंगे तो एक step fund हमारा पढ़ जाएगा, और एक step कम करने के लिए होता है, control plus left bracket की आपको या रखना है, control plus left bracket यह MS Word, MS Excel दोनों में यह use होता है, तो जो sort की आपको याद कर लेगी है, बाकी यह अन्य sort की है MS Word की, और यह MS Excel में भी होती है, कभी कभी पूछ ली जाती है, तो इसका screen sort ले लिजिए, और वीडियो पसंद आए तो चैनल को subscribe कर दिजिए, और वीडियो को share कर दिजिए, और टेलिग्राम ग्रूप जोइन कर सकते हैं, नीची description में इसका link है, वहां से आप जोइन कर सकते हैं